नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे सामाजिक विज्ञान से जुड़ा हुआ एक महत्वपूर्ण प्रश्न जो मध्यप्रदेश की लोकल व बोर्ड परीक्षाओं में पूछा जाता है और दोस्तों साथ में ही ये प्रतियोगिता परीक्षाओं में भी पूछा जाता है, ठीक है। और ये कक्षा 9th के सामाजिक विज्ञान में पूछा जाता है। कक्षा 9th के जो सामाजिक विज्ञान है उसका ये प्रश्न है जिसका हम उत्तर देखेंगे। आपको प्रश्न पत्र में झीलों के नाम दिए जाएंगे। झील मतलब क्या होता है? सरोवर, ताल, ठीक है ना। यानी कि आपको पेपर में सरोवरों के यानी कि झीलों के नाम दिए जाएंगे। फिर उसमें लिखा होगा इनमें से प्राकृतिक झील और मानव निर्मित झीलों को अलग अलग कीजिए, ठीक है ना। तो देखिए, मैंने एक तरफ लिख रखा है प्राकृतिक झील और एक तरफ लिख रखा है मैंने मानव निर्मित झील। प्राकृतिक झील क्या होती है? प्राकृतिक झील वे होती हैं जिनमें मनुष्य का कोई हस्तक्षेप नहीं होता है, यह प्राकृतिक तौर पर बनी हुई है, ठीक है ना। ये अप, इनका निर्माण अपने आप ही हुआ है। जबकि मानव निर्मित झील क्या होती है? ये वे झीलें जिनका मानव ने क्या किया है? विकास किया है और मानव ने निर्माण किया है। काय के लिए? कृषि के लिए, व्यापार के लिए, ठीक है ना। तो हम देखते हैं सबसे पहले प्राकृतिक झीलों की सूची। तो सबसे पहली है वुलर झील। कौन सी है? वुलर झील, जो कहां पड़ती है? जम्मू कश्मीर में। फिर है नैनीताल। नैनीताल कहां पड़ती है? उत्तराखंड में। कहां पड़ती है ये? उत्तराखंड में। डल झील, डल झील कहां पड़ती है? जम्मू कश्मीर की जान भी कहा जाता है इसको, तो जान शान। लोकताक झील, लोकताक झील कहाँ है ये? मणिपुर में। सांभर, सांभर झील कहाँ पर है ये? राजस्थान में। चिल्का, चिल्का झील कहाँ पर है ये? उड़ीसा। पुलिकट, पुलिकट झील कहाँ पर है? तमिलनाडु में। तो ये वुलर, नैनीताल, डल, लोकताक, सांभर, चिल्का, पुलिकट, ये सारी की सारी प्राकृतिक झीलें हैं, ठीक है ना। इनमें मनुष्य का बिल्कुल भी हस्तक्षेप नहीं है, ठीक है। अब है ये मानव निर्मित झील, यानी कि इसको, इन झीलों को मानव ने अपने योगदान से बनाया है। तो सबसे पहले ये गोविंद सागर झील, ठीक है ना, गोविंद सागर, ये कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में। फिर है अगली बारा पानी, बारा पानी कहाँ पर है? मेघालय। फिर है निजाम सागर, निजाम सागर कहाँ पर है? तेलंगाना। फिर है नागार्जुन, नागार्जुन सागर, ये कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में। इनको इस प्रकार बनाया जाता है जिससे वर्षा का पानी एकत्रित हो जाए इनमें आकर, जो किसानों के लिए लाभदायक हो। फिर है भीमताल, भीमताल कहाँ पर है? उत्तराखंड में। फिर है राणा प्रताप सागर, राणा प्रताप सागर नाम पढ़कर ऐसा लगेगा जैसे कि राजस्थान में, जबकि ये राजस्थान में नहीं, कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में।
हीराकुंड झील, हीराकुंड झील कहाँ पर है? ओडिशा में। कहाँ पर है ये? ओडिशा में। तो ये 9th कक्षा में पूछा जाता है एनसीईआरटी की परीक्षाओं में और मध्यप्रदेश की परीक्षाओं में, और प्राकृतिक प्र-, प्रतियोगिता परीक्षाओं में भी पूछा जाता है। उम्मीद है आज का वीडियो आपको समझ में आया होगा, पसंद भी आया होगा। धन्यवाद।